हमारी बेटी जो बलातकार की शिक्कार है वो बेटी उत्तरपरदेश के भाजपा के मुख्यमंत्री योगी अदित्यनाज जी के घर के बाहर अपने परिवार के साथ आत्म दहा के लिए पहुँचती है लगता है कि अब पुलीस जागेगी अब सरकार जागेगी मुख्यमंत्री जागेगा बेटी बचाओ के नारे के तहट इस बेटी को और उसके परिवार को न्याय दिलाएगा बिना ये देखते हुए के बलातकारी कौन है लेकिन उल्टा होता ये है कि आठ तारीक को मुख्यमंत्री आवाज से इस पूरे परिवार को ठाके पुलीस टेशन ले जाया जाता है पुलीस टेशन में जहां पर भाजपा के इस आरोपी बलातकारी विधायक कुलदीब सिंग सेंगर को होना चाहिए था जेल में उसकी जगा जिस बेटी का बलातकार वा उसके पिता को जेल में डाल दिया थाने में जो है वो कस्टिडी में ले लिया और आज आज 9 तारीक 9 अपरेल को पता लगता है कि पिता की पुलीस कस्टिडी में मौत हो चुकी है योगी अधित्यनाजी शादी की होती तो पत्नी के रूप में ही एक औरत का सम्मान क्या होता है शादी की होती योगी अधित्यनाजी तो आपकी भी बेटी अगर होती तो बेटी के साथ बलातकार का दर्द क्या होता है उस पिता का आप शायद समझ पाते जो आप नहीं और उस बेटी के साथ भगवान न करते ऐसा जगन्य अपराध होता तो उस पिता का दर्द शायद आप समझ पाते जो आज आप नहीं समझ पारें सिर्फ वोट के लिए खोकले नारे सुनते सुनते कान पक गएं चार सालों में बेटी बचाओ बेटी बचाओ बेटी बचाओ अब तो ये हो गया है कि भाजपा के बलातकारी नेताओं से बचाने की बात उट रही है मन की बात में आप बेटी बचाओ का नारा खुकला नारा देते हैं नाशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो भारा सरकार का ग्रह मंत्राले ने जारी की है रिपोर्ट पढ़िए उस रिपोर्ट को मुँपे तमाचा है आपके केंजर में बैठी भाजपा सरकार के मुँपे तमाचा है आपकी ही खुद की रिपोर्ट जो बताती है कि बेटियों के साथ घटनाए कम नहीं हुई पिछले सार सालों में बढ़ी है पिता को मोत के घाट उता दिया शरम करिये चुलू भर पानी में डूप बरिये योगी अधित्यनाजी चुलू भर पानी में शायद खुदा ने आपकी इसलिए आपको ना बीवी दी और ना आपको बेटी दी क्योंकि आप इस काबिल नहीं थे कि आप अपनी बेटी को भी बचा पाते इसलिए खुदा ने आपको बेटी नहीं दी मैं उत्तरपरदेश उन्नाव लखनओ के लोगों से कहूंगे दिल्ली और देश आपकी तरफ देख रहा है यह आपकी और हमारी बेटियां हैं जो सत्ता के इंदलालों की शिकार हो रही हैं मैं आप से कहूंगी आवाज उठाएए आवाज उठाएए